इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Zolfresh 10 मिलीग्राम टैबलेट का इस्तेमाल अनिद्रा के अल्पकालिक इलाज के लिए किया जाता है। यह नींद आने के समय और रात में बार बार उठने को कम करता है। यह दवा निद्रा चक्र में सुधार करती है, जिससे अच्छी नींद आती है। Zolfresh 10 मिलीग्राम टैबलेट को खाली पेट लिया जाना चाहिए। बेहतर होगा यदि इसे सोने से तुरंत पहले लिया जाए। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें, क्योंकि इसमें आदत निर्माण की क्षमता है। अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक से इसे लेना बंद न करें, क्योंकि इससे आपके लक्षण और भी बिगड़ सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में याददाश्त कमज़ोर होना, हेल्यूसिनेशन, आवेश, सिर दर्द, चक्कर आना, डायरिया, मिचली आना, उल्टी और पीठ दर्द शामिल हैं। यह थकान, पेट में दर्द, दो दो चीज़ें दिखाई पड़ना और डिप्रेशन का कारण भी बन सकता है। हालांकि ये अस्थायी हैं और कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। Zolfresh 10 मिलीग्राम टैबलेट के कारण चक्कर आना और नींद आना भी होता है, इसलिए जब तक यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस तरह से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें और इसके साथ शराब का सेवन न करें, क्योंकि इससे चक्कर आना और अधिक बिगड़ सकता है। इस दवा को लेते समय अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद, मतिभ्रम या आत्मघाती विचार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। Zolfresh 10 मिलीग्राम टैबलेट लेने से पहले आप जो भी दूसरी दवाइयाँ ले रहे हैं उनके बारे में अपने डॉक्टर को सूचित करें, ताकि आपका डॉक्टर यह बता सके कि यह दवा आपके लिए उपयुक्त है या नहीं। अगर आपको लिवर या किडनी संबंधी कोई समस्या है तो यह दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करें। इस दवा को लेने के दौरान आपको धूम्रपान और शराब से बचना चाहिए। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हालांकि अगर ज़रूरत होती है तो कृपया इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से बात कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे आपको भविष्य में और ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। धन्यवाद।